दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि पेरेंटिंग एक बहुत ही खूबसूरत आनंदमय यात्रा होती है और आज Global Parenting Day पे हम आपको pmc hindi channel की तरफ से एक बहुत ही खूबसूरत गिफ्ट देना चाह रहे हैं और वो गिफ्ट है कि किस तरीके से आप अपनी पेरेंटिंग को और ज़्यादा इफ़ेक्टिव बना सकते हैं। तो उससे जुड़े कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। सबसे पहले हमें अपने बच्चों को एक बहुत ही वार्म एक्सेप्टेंस और रिस्पेक्ट देनी चाहिए। अब इसका क्या मतलब हुआ? वार्म का मतलब है आप बच्चों को सिर्फ अपना जैसे हम कहते हैं कि रोटी कपड़ा मकान ये तो सब दे रहे हैं, इससे बियॉन्ड सोचिए। आप अपने बच्चों को स्नेह दीजिए, एट टाइम्स उनको गले लगाएं, उनको प्यार करें, उनके सिर पे हाथ फेरें, कभी कभी उनसे पूछें कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं। और जहाँ तक रही एक्सेप्टेंस की बात, यदि आपका बच्चा आपसे कुछ कहता है तो दोस्तों तुरंत एकदम ऐसे नहीं कहना चाहिए ये तुम क्या कह रहे हो, अरे तुम्हें इतनी भी समझ नहीं है। एक्सेप्ट करो, ओके ये बात आपने कही, फिर आप उनको समझाइए कि इस बात को हम क्यों नहीं पूरा कर पाएंगे या ये बात तो बहुत सही बोली, हम इसको पूरा करेंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है, हमें अपने बच्चों को रिस्पेक्ट देनी चाहिए। दोस्तों हम सभी जानते हैं giving is the best form of receiving. हमें ये नहीं देखना चाहिए कि वो छोटे हैं तो हम उनसे हमेशा तू तड़ाच करके बात कर रहे हैं, हम उनको कुछ समझते ही नहीं हैं। एक समय आएगा कि वो हमारे साथ ऐसा बिहेव करेंगे, तो हमको क्या करना चाहिए, हमें अपने बच्चों को बहुत प्यार से उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, उनकी बातों को सुनना और समझना चाहिए। अगला पॉइंट हम क्या लेके चल सकते हैं, always praise the behaviour not the child. इस पॉइंट को दोस्तों मैं पेरेंटिंग का सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे मुख्य पॉइंट जो है वो मैं समझती हूँ। ज़्यादातर दोस्तों हम क्या गलती कर जाते हैं, हम अपने बच्चे की या तो तारीफ करेंगे या फिर हम क्या करने लगते हैं, अपने बच्चे को बोलेंगे तुम गलत हो। हमें करना क्या चाहिए, हमें उस बिहेवियर की तारीफ करनी चाहिए जो उस बच्चे ने किया, जो हमें अच्छा लग रहा है। हमें उस बिहेवियर के बारे में उसको समझाना चाहिए कि ये जो तुमने बिहेवियर करा ये सही नहीं है। हम क्या करने लग जाते हैं, हम बच्चे को अच्छा किया तो तू मेरा अच्छा बच्चा, अगर अच्छा नहीं किया you are not my good child. तो उसमें क्या होता है, बच्चा कभी ये सीख ही नहीं पाता है कि मैंने क्या गलत किया, वो खुद ही कंफ्यूजन की स्टेट में चला जाता है। लेकिन यदि हम उसके बिहेवियर की प्रेज करते हैं तो उसको समझ में आएगा कि मेरा ऐसा करना सही है और मेरा वैसा करना सही नहीं है। हमें अपने बच्चों के साथ एनकरेजमेंट कॉन्सेप्ट को यूज़ करना चाहिए। अब आप सोचेंगे एनकरेजमेंट कॉन्सेप्ट क्या हुआ, सिर्फ बच्चों को प्रोत्साहित करना। हम यही परिभाषा समझते हैं एनकरेजमेंट की, लेकिन प्लीज़ आप इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा और बड़ा कीजिए। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि हमारा एक छोटा बच्चा है और आज उसको स्कूल में, वो स्कूल जाता है और छोटी क्लास में भी वो पढ़ता है और आज उसको जो है उसकी मैम ने कुछ 30 वर्ड्स दिए हैं कि ये आपको याद करने हैं। आप अपने बच्चे को पढ़ा रहे हैं, समझा रहे हैं, उसको टाइम दे रहे हैं, वो बच्चा याद कर रहा है। जब हमने उसको वो शब्द, उसको डिक्टेशन दिया, हमने उससे लिखवाया, तो क्या हुआ, उस बच्चे ने लगभग 20 शब्द तो वर्ड्स उसने सही लिख दिए, लेकिन बाकी 10 जो हैं वो उसने गलत कर दिए। यहाँ पे हमें एनकरेजमेंट कॉन्सेप्ट को यूज़ करना है। कैसे? हम अप्रिशिएट करेंगे कि वाह देखो आपने इतनी देर के अंदर 20 वर्ड्स बिल्कुल ठीक कर दिए, अब तो सिर्फ 10 रह गए हैं, तो अब आप थोड़े समय के अंदर उनको भी कर लेंगे। अब हम क्या करने लग जाते हैं, हम अपने बच्चे को वहाँ पे इवेल्युएट करने लग जाते हैं। अरे इतनी देर तुम्हारे साथ टाइम लगाई, एक एक चीज़ मैंने समझाई और देखो तुमने कितने 10 वर्ड्स गलत कर दिए। हमने क्या किया, हमने बच्चे को इनकरेज नहीं किया, हम उसको डिस्करेज में ले गए और डिस्करेज में ले जाने से क्या होगा, उस बच्चे के अंदर हीन भावना आ जाती है। अगला पॉइंट हम क्या ले सकते हैं दोस्तों, इसको हम बोलते हैं कॉइन कॉन्सेप्ट। आप कहेंगे अरे कॉइन कॉन्सेप्ट क्या हुआ, सिक्का। हम सभी ने सुना है ना, सिक्के के दो पहलू होते हैं, हर बात के दो पहलू होते हैं। इसी तरीके से ये जो मैं आपको कॉइन कॉन्सेप्ट बता रही हूँ, ये जुड़ा होता है हमारे फैमिली के रूल्स क्या हैं। तो हर परिवार के रूल्स में सिक्के की तरह दो पहलू होते हैं। एक पहलू होगा जो हमें बताएगा what you should do, हमें क्या क्या करना चाहिए। तो हमें बच्चों को बताना चाहिए these are the things which you are supposed to do. और दूसरा पहलू हमें बताएगा डोंट, हमें क्या नहीं करना चाहिए। जो हमें करना चाहिए वो क्या करता है, वो एक्सेप्टेबल बिहेवियर बच्चे को सिखाता है कि अच्छा मेरे परिवार में हम सब मिलके 8 बजे हम डिनर कर लेंगे, अच्छा हमारे को बहुत रात तक जागना नहीं है। तो वहाँ से उसको क्या समझ में आएगा, क्या एक्सेप्टेबल बिहेवियर है और क्या not acceptable behaviour है। लेकिन यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो हमें Parents को प्ले करना है, और वो रोल ये है कि जो हम ये रूल्स उनको बता रहे हैं, हमको भी उनका पालन करना है। हमको भी रात को 10:30 11 बजे जो भी हमने टाइम बनाया है, तब हमारे को जो है अपना वो जो मोबाइल है वो हमारे को छोड़ देना चाहिए। तो जब हम इस कॉन्सेप्ट को अगर अपनाते हैं तो हम अपने बच्चों को ये सिखाते हैं आपको क्या, कैसे, किस तरीके से करना है।
इसके बाद दोस्तों हम एक और पॉइंट के ऊपर ध्यान देंगे, वो है कि हमें अपने बच्चों को बहुत हेल्दी एनवायरनमेंट देना चाहिए। जब हम हेल्दी एनवायरनमेंट की बात करते हैं तो हमारा ध्यान जाएगा कि अच्छा, हमें अपने बच्चों को खान पान, एक्सरसाइज, इन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। बिल्कुल इन चीज़ों पे तो हमें ध्यान देना ही देना है, लेकिन जो हम हेल्थ की परिभाषा ले रहे हैं वो सिर्फ फिजिकल हेल्थ की बात नहीं कर रहे हैं। हमें अपने बच्चों को मेंटली भी बहुत स्ट्रॉन्ग करना चाहिए और हमारे को स्पिरिचुअल वे में भी उनके साथ जो भी हमारी नॉलेज है, विजडम है, वो शेयर करना चाहिए। उनके साथ बैठ के meditation करना चाहिए, जिससे कि पूरे परिवार के अंदर जो एक कनेक्शन होता है वो बहुत अच्छे तरीके से हमारा इम्प्रूव होता है। इसी के साथ दोस्तों हमको एक बहुत इम्पोर्टेंट काम करना चाहिए, वो ये है कि it is not like this कि you are a parent then you should know each and everything. ऐसा ज़रूरी नहीं है। आपका बच्चा यदि आपसे कोई बात पूछता है और आपको यदि उसके बारे में कुछ नहीं पता तो बोलिए ना, सॉरी I don't know, मुझे नहीं पता, चलो दोनों मिलके इसके बारे में एक्सप्लोर करते हैं और देखते हैं कि जो आज आपने ये क्वेश्चन पूछा है उससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन, जानकारी है वो क्या है। इससे दोस्तों क्या होगा, इससे दो काम होते हैं। पहली बात ये, बच्चे का एस्टीम लेवल बढ़ेगा। कैसे बढ़ेगा? वो कहेगा देखो मैंने एक प्रश्न पूछा और इस प्रश्न के बारे में मेरे पेरेंट्स को नहीं पता था। दूसरा, वो वहाँ से क्या लर्निंग लेगा कि यदि लाइफ में आपको किसी चीज़ के बारे में नहीं मालूम तो बोलिए, हमें बोलना है कि मुझे नहीं पता। और तीसरा भी एक पॉइंट लगा देते हैं और उसके बाद क्या करेंगे, हम उसके बारे में एक्सप्लोर करेंगे, हम उस जानकारी को लेते हैं। तो कई बारी हम ये गलती करते हैं कि पेरेंट्स का मतलब है कि भाई बच्चे के आगे कभी ये नहीं बोलना कि मुझे ये नहीं पता। जब हम ये बोलेंगे तो बच्चा भी ये सीखता है कि जो चीज़ उसको नहीं आएगी वो उसके बारे में बोलेगा और वो उसके बारे में रिसर्च करके उससे जुड़ी जानकारी को हासिल करेगा। इसी तरीके से दोस्तों अगला पॉइंट हम ये भी लेकर चलेंगे, आप प्लीज़ अपने बच्चों को हमेशा ये मत सोचिए कि वो हर चीज़ आपको परफेक्ट करके देंगे, because no one is perfect. हम लोग भी देखें तो हम में भी कुछ कमियां हैं। बिल्कुल हम ये सिखाएंगे बच्चों को कि किसी काम को कैसे करना है। जहाँ पे हमें लगता है कि मेरे बच्चे को लर्निंग लेने की ज़रूरत है, वहाँ पे हम उनको वो लर्निंग लेने के लिए प्रिपेयर करेंगे और फिर हम उनको जो है वो लर्निंग देंगे। इसी तरीके से दोस्तों हम एक पॉइंट और ले सकते हैं और उस पॉइंट के अंदर हम इस बात को बड़े ध्यान से समझेंगे कि यदि आपका बच्चा किसी एक पर्टिकुलर बिहेवियर को करता है तो please don't label your child. हम कभी कभी क्या करते हैं, अपने बच्चों को कुछ लेबल दे देते हैं, अरे तू तो बड़ा डरपोक है, you are very timid, how loud you are. तो उससे क्या होने लग जाता है, बच्चा सुन सुन के उसी लेबल के ऊपर काम करेगा।
क्यों? क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, हम उसको कुछ पॉजिटिव तो बोल ही नहीं रहे हैं, जो उसकी कमी है, जो उसकी नेगेटिविटी है, हम तो बस उसी को उसको फीड कर रहे हैं। लास्ट में दोस्तों मैं एक बहुत ही प्यारा सा एक आपके साथ पॉइंट शेयर करना चाह रही हूँ, और वो पॉइंट ये है कि आप अपने बच्चों के साथ वाइज रहिए। WISE। जब हम ये सोचेंगे तो हम कहेंगे अरे ये क्या पॉइंट हुआ, बच्चों के साथ वाइज, ये क्या बोल रही हैं। वाइज का मतलब है सबसे पहले W को पकड़िए, welcome. आपको क्या करना है, जब भी आपका बच्चा आपके पास आ रहा है कुछ प्रश्न पूछने के लिए या कुछ अपनी समस्या लेने के लिए या उसके मन में आ रहा है आपके साथ बात करने का, तो प्लीज़ आप हमेशा उसको welcome कीजिए। कभी-कभी हम क्या गलती कर जाती है कि अभी मेरा मूड नहीं है, अभी मैं बिज़ी हूँ, या मैं अभी ऑलरेडी किसी स्ट्रेस में चल रही हूँ, तो बच्चा आता है तो हम अपना गुस्सा वहीं निकाल देते हैं। उससे उस बच्चे के अंदर क्या भाव आ जाता है, I have never been welcomed by my parents. वो ये नहीं देखेगा कि 8 बारी आपने उसको welcome किया है, वो क्या करेगा, 2 बारी आपने उसको यूं करा, वो उस चीज़ को ज़्यादा ध्यान देगा। तो आपको करना क्या है, यदि आप बिजी भी हैं तो उस समय आप उस बच्चे को बुलाइए और उससे पूछिए क्या बात है। अगर आपको लगता है वो लंबी बात है और आपको कोई ज़रूरी काम करना है तो उसको एक्सप्लेन कीजिए कि अभी मैं ये काम ख़त्म करूं और उसके बाद हम दोनों बैठ के इस बारे में चर्चा करते हैं। तो ये आपको करना है welcome. आई से आपको क्या करना है, इंटरेस्ट शो कीजिए। एक 4-5 साल का बच्चा एक नोटबुक के ऊपर कुछ उल्टी सीधी लाइनें, कुछ ड्राइंग बना के उसमें कुछ उल्टे सीधे रंग भर के आता है, दौड़ता हुआ आपके पास आता है कि मम्मा मम्मा ये देखो। और उस समय आप अपना कोई बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट बना रहे हो, आप उसको देख के बोलते हो ये क्या, ये क्या टेढ़ी मेढ़ी लाइनें मुझे दिखाने आ गए हो, जाओ यहाँ से बाहर जाओ, मुझे मेरा काम करने दो। तो आपने क्या किया, हमने कहीं ना कहीं बच्चे की क्रिएटिविटी को वहीं पे फुल स्टॉप लगा दी। तो करना क्या है, प्लीज़ बच्चा जो भी आपको दिखा रहा है, शेयर कर रहा है, उसमें इंटरेस्ट शो कीजिए। अगर वो आपसे अपनी कोई समस्या भी शेयर कर रहा है तो उसमें इंटरेस्ट शो कीजिए। आप इंटरेस्ट शो करेंगे तो उसको लगेगा हाँ मेरे माँ बाप मुझे welcome भी करते हैं और मेरी बात में उनका इंटरेस्ट भी होता है। उसके बाद एस से आपको क्या करना है, आपको दोस्तों अपने बच्चे को सपोर्टिंग एनवायरनमेंट देना है। Supporting environment does not mean कि हम अपने बच्चों को आत्मनिर्भर नहीं बनने देंगे, हम उनका हर काम हम खुद करेंगे। जहाँ पे आपको लगता है उनको सपोर्ट चाहिए, वो सपोर्ट चाहे फाइनेंशियल लेवल पे है, फिजिकल लेवल पे है, मेंटल लेवल पे है, स्पिरिचुअल लेवल पे है, किसी भी लेवल पे है, हमें अपने बच्चों को हमेशा सपोर्ट करना चाहिए, हमें उन्हें सपोर्टिव पेरेंटिंग से पालना चाहिए। और लास्ट में मैं कहूँगी ई से क्या बना, ई से बना कि हमें हमेशा उनको एनकरेज करना है। एनकरेज कैसे करेंगे? दोनों बातों पे करेंगे। कुछ नया काम करने के लिए भी एनकरेज करेंगे। अगर वो कोई काम कर रहे हैं, उनसे नहीं हो पा रहा है, तो जो 10% उन्होंने किया उस पर हम उनको अप्रिशिएट करेंगे और उनको कहेंगे कि जैसे तुमने ये 10% कर लिया है, आप इस 90% को भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा खूबसूरत सा गिफ्ट आज Global Parenting Day पे आप लोगों के लिए। यदि आप इन टिप्स को, ये जो गिफ्ट के तौर पे हमने आपके साथ शेयर किए हैं, यदि आप इनको अपने पेरेंटिंग में अपनाएंगे तो आप अपने बच्चों को एक बहुत ही प्यारा सा जो है जीवन वो आप उनको दे पाएंगे।